हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.
नमस्कार, मैं Om Dwivedi स्वागत करता हूं आपका StudyIQ IAS के इस प्लेटफॉर्म पे। दोस्तों, अगर आप ट्रू एस्पिरेंट हैं तो आप समय की कीमत को खूब जानते हैं। आपको पता है कि 2025 में UPSC अपना प्री का एग्जाम कंडक्ट करेगा और अभी कौन सा महीना चल रहा है? अभी भी मई चल रहा है। तो आप अंदाज लगा सकते हैं कि मई 2024 से मई 2025 तक ये जो पूरा एक साल है, ये जो जर्नी है वो किस तरह की आपकी होनी चाहिए, कैसी आपकी स्ट्रेटजी होगी, क्या आपकी प्लानिंग होगी और किस स्ट्रेटजी को आप प्रॉपर तरीके से किस तरीके से फॉलो करेंगे और उस फॉलो कर, उस प्रोसेस को फॉलो करने के बाद आप आईएएस की जो परीक्षा है वो पास कर सकते हैं। तो इस लिहाज से मैं सबसे पहले आपको यहाँ पर बता दूं कि 17 मई यानी कि आज, आज से हमारा जो बैच है सुबह 8 बजे का बैच है ये, ठीक है, सुबह 8 बजे का ये जो बैच है ये स्टार्ट हुआ है और 27,999 इसमें फीस रखी गई है और अभी भी आप इसमें एडमिशन ले सकते हैं। ओम लाइव कोड का आपको इसमें इस्तेमाल करना होगा, तो इसमें आपको लेट नहीं करना है, एडमिशन आपको फटाफट ले लेना है ताकि आप अगली जो एक साल की स्ट्रेटजी है वो प्रॉपर बना सकें। कैसे बनाएंगे, इसमें क्या-क्या फीचर्स हैं, क्या-क्या सुविधाएं हैं, वो मैं आपको बता देता हूं। देखिए, किसी भी तैयारी की अगर हम बात करते हैं, किसी भी तैयारी की बात करते हैं तो किसी भी तैयारी में आप देखते हैं, अगर मैं P2I batch की बात करूं अपने, तो सबसे जो इंपॉर्टेंट चीज़ होती है कि वो होता है प्री से लेकर के इंटरव्यू तक की सारी तैयारी आपको एक साथ ही साथ-साथ करनी है। मतलब ऐसा नहीं करना है कि पहले प्री करेंगे फिर मेंस करेंगे, ये तैयारी है जो वो साथ में होती है, पहली बात। तो इसके लिहाज से आपको शुरुआत में एक फाउंडेशन चरण की हम बात करें, अगर फाउंडेशन, इस फाउंडेशन में सबसे पहली चीज क्या होगी कि आपको यहां पर लाइव क्लासेस मिलेंगी, लाइव क्लासेस, ठीक है, लाइव क्लासेस। लाइव क्लासेस का मतलब हुआ कि टीचर आपको लाइव पढ़ाएंगे, आप अपनी बात, अपने डाउट्स हैं जो वो बोल के भी पूछ सकते हैं या फिर आप लिख करके कमेंट बॉक्स में भी अपने डाउट्स पूछ सकते हैं। इसके अलावा दूसरा जो होगा हमारा वो होगा S I P, S I P यानी कि success in pre. Success in pre है जो, ये इस लिहाज से इंपॉर्टेंट है क्योंकि देखिए फाउंडेशन चरण जो मैंने आपको बताया कि यहाँ पर एक इंटीग्रेटेड वे में तैयारी होगी, प्री और मेंस की आप कंप्लीट तैयारी कर रहे होंगे, ठीक है, प्री और मेंस की तैयारी कर रहे होंगे। और प्री और मेंस की ये तैयारी के दौरान आप, ये ऐसा चरण है, ये ऐसा समय होगा, मतलब अगर मैं अभी से आपको बताऊं तो इसको हम मान सकते हैं कि मई से लेकर के आप जनवरी तक, फ्री हैंड होकर के, मतलब आपके दिमाग में कोई दूसरा थॉट नहीं आएगा, जनवरी तक आप आसानी से अपनी पूरी तैयारी इंटीग्रेटेड वे में कर सकते हैं। लेकिन जैसे ही जनवरी बीतेगा तो आपको प्री की टेंशन शुरू हो जाएगी। तो प्री की टेंशन ना हो, क्योंकि इस दौरान हम मेजर एरियाज कवर कर चुके होंगे, ठीक है, ताकि आपका प्री है जो वो कोई भी हैम्पर ना हो, वो आसानी से निकल जाए, ठीक है। तो ये जो एसआईपी का मतलब होता है success in pre, success in pre programme हमारा स्टार्ट हो जाएगा और यहाँ पर मेनली दो चीज़ों पर फोकस किया जाएगा, एक आपका रिवीजन, एक आपका रिवीजन और दूसरा आपका एमसीक्यूज की प्रैक्टिस। एमसीक्यूज की प्रैक्टिस, क्योंकि प्री के एग्जाम में आपको एमसीक्यूज ही सॉल्व करने हैं, तो सबसे इंपॉर्टेंट तो यही पार्ट होता है कि एमसीक्यूज की प्रैक्टिस अच्छे से आप कर लें और जितना पढ़ा है उसका रिवीजन कर लें। तो ये रिवीजन भी आपको कराया जाएगा और ध्यान दीजिएगा कि ये रिवीजन भी लाइव कराया जाएगा, है ना, ये रिवीजन भी आपको लाइव कराया जाएगा। यहाँ मैं लाइव क्लासेस दे रहा हूँ, बता रहा हूँ, तो यहाँ पर आपको ये भी बात ध्यान में रखनी, अगर कोई ऐसा एस्पिरेंट है जो लाइव क्लास कभी मतलब जैसे उनकी क्लास नहीं हो पाई या फिर उनकी टाइमिंग के साथ मैच नहीं कर पा रहा है कुछ, तो उस केस में ये लाइव क्लास जैसे ही एंड होगी तो उसके बाद ऑटोमेटिकली ये हमारे ऐप में रिकॉर्डेड फॉर्म में आ जाएगी, ठीक है। तो आप उसको बाद में भी देख सकते हैं और मल्टीपल टाइम्स देख सकते हैं, जितनी बार चाहें उतनी बार देख सकते हैं, ठीक है। इसके अलावा जब आपका ये होगा तो उसके बाद हमारा एक और फीचर है एमआरपी। आप जैसे ही प्री पास करेंगे इस एसआईपी की मदद से, जैसे ही आप प्री पास करेंगे और प्री के पास करने के बाद आपको यहाँ बुलाया जाएगा StudyIQ के कैंपस में, और आगे की जो मेंस की प्रिपरेशन है वो यहीं रह के आपको करना है। इसका मतलब है मेंस रेजिडेंशियल प्रोग्राम। ये हमारी आप कह सकते हैं कि एक ऐसी फैसिलिटी है जो अलग से अगर आप लेंगे तो आप अगर कैलकुलेट करेंगे तो ये बहुत ही ज़्यादा कॉस्टली फैसिलिटी हो जाती है, ठीक है। लेकिन ये मैं क्लियर कर दूं यहाँ पर, आपको इसके लिए कुछ अलग एक्स्ट्रा चार्ज नहीं देना है। ये जो फीस मैंने शुरुआत में आपको बताई सत्ताईस नौ सौ निन्यानवे, ये इसमें शामिल है, ठीक है, ये इसमें शामिल है, ठीक है। तो एमआरपी प्रोग्राम है जो, ये बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है क्योंकि मेंस रेजिडेंशियल प्रोग्राम, यहाँ पर आप यहीं रह करके मतलब StudyIQ रहने का, खाने का, लाइब्रेरी, किताब, कॉपी, हर एक चीज़ का खर्च है जो वो StudyIQ वहन करेगा। यहाँ आपको पर्सनली मेंटोर्स प्रोवाइड कराए जाएंगे और मेंटोर्स हैं जो वो आपको मदद करेंगे इस मेंस की आंसर राइटिंग में। मेनली यहाँ फोकस क्या है, मेंस की आंसर राइटिंग और आपका जो रिवीजन है, रिवीजन, ठीक है, रिवीजन, यहाँ पर जो फोकस है वो ये हो जाता है। और फिर उसके बाद जब आप मेंस निकाल लेते हैं तो फिर उसके बाद इंटरव्यू, ठीक है, इंटरव्यू, इंटरव्यू के लिए भी आपको मॉक टेस्ट यहाँ पर जो है वो भी कंडक्ट करवाए जाते हैं। मॉक है जो मॉक इंटरव्यूज़ वगैरह वो भी कंडक्ट करवाए जाते हैं। और मॉक इंटरव्यूज़ के अलावा आपका जो डिटेल्ड एप्लीकेशन फॉर्म है, डैफ जिसको हम बोलते हैं, वो भी आपको उस पर बेस्ड करीबन 250 से लेकर के 300 क्वेश्चंस हैं जो, क्योंकि वो एक ऐसा पोर्शन है जो हर किसी, हर एक एस्पिरेंट्स का अलग-अलग होता है, तो वो भी आपको दिया जाता है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हैं जो वो इस बैच में इन्वॉल्व हैं, ठीक है। तो इस बैच को अगर आप लेते हैं तो ये सारी फैसिलिटीज़ आपको मिलेंगी। अच्छा, एक और मैं आपको प्लानिंग, क्योंकि मैंने शुरू में ही बोला कि आपकी कैसे करेंगे प्लानिंग, भाई लाइव बैच मैंने बोल दिया कि फाउंडेशन चरण में हम आपको कराएंगे, ठीक है, लेकिन कैसे कराएंगे, ठीक है, तो वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पर आप यहाँ पर ये देख पा, ये वही चीज़ जो मैंने अभी आपको बताई कि चार चरण है, फाउंडेशन, प्रारंभिक परीक्षा का चरण, मुख्य परीक्षा का चरण और साक्षात्कार का चरण। इसके अलावा ये है वो जो मैं आपको बताना चाह रहा हूँ कि इस वाले बैच में जो हमारा सत्रह तारीख से स्टार्ट हुआ है, इस बैच में आप ये देख पा रहे होंगे कि अभी इसमें ओरिएंटेशन चल रहा है, इसलिए आप इसमें फटाफट एडमिशन ले लीजिए, क्योंकि प्रॉपर 22 मई से इसकी क्लासेस शुरू होंगी और प्राचीन भारत और मध्यकालीन भारत से मनोज कुमार सर इसको स्टार्ट करेंगे, ठीक है। आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे सबसे पहले ये चलेगा, डेट्स यहाँ मेंशन है, कब से शुरू होगा, कब तक खत्म होगा, दूसरा बैच भूगोल कब से शुरू होगा, आधुनिक भारत कब शुरू होगा, अंतर्राष्ट्रीय संबंध कब शुरू होगा, ये सारी चीज़ें और कौन पढ़ाएगा, ये सारी चीज़ें इसके सामने लिखी हुई हैं। ये इसके अलावा यहाँ पर एक और फैसिलिटी मैं आपको बताना चाहता हूँ कि देखिए, आपकी जब तैयारी है तो ऐसा नहीं होता कि इस तैयारी में कभी कोई उतार चढ़ाव नहीं आएगा, ठीक है। तो इस तैयारी में आपको दोनों तरह की टेंशन रहेगी, क्या एक पढ़ाई की भी टेंशन रहेगी और टेंशन होना भी चाहिए, है ना, पढ़ाई की भी टेंशन रहेगी, और दूसरा कई बार कुछ ऐसी प्रॉब्लम्स भी आएंगी जिसकी वजह से काफ़ी डिस्टर्ब होगा। तो दोनों तरह की प्रॉब्लम्स को टैकल करने के लिए हमारे पास मेंटरशिप की सुविधा उपलब्ध है, मेंटोरशिप मेंटोरशिप की सुविधा उपलब्ध है। और ये जो मेंटोरशिप की फैसिलिटी है, इसमें जो मैंने आपको डाउट्स पूछने की बात कही वो लाइव क्लास में आप फैकल्टी से तो पूछ ही सकते हैं, इसके अलावा भी आप बीच में कभी भी जो जब भी आपको डाउट आए तो उस वक्त मेंटोरशिप की इस फैसिलिटी के अंतर्गत आप ये डाउट सेशन अपना डाउट्स हैं जो वो पूछ सकते हैं, ठीक है। इसके अलावा ये कई सारे सेशंस हैं जो वो कंडक्ट करते हैं, जैसे कि आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे परिचय, दिशा, अभिव्यक्ति, आरंभ और मंथन, ये अपने आप में मेंटोरशिप के द्वारा किए जाने वाले सेपरेट सेशंस हैं। तो रेगुलर बेसिस पर आपकी जो मैंने शुरू में ही आपको बताया कि प्री से लेकर के इंटरव्यू की तैयारी अलग-अलग नहीं हो सकती, तो वो सारी चीज़ें शुरुआत से ही मेंटर्स आपके साथ डेली बेसिस पर कोई कोई एक्टिविटीज़ में इन्वॉल्व रहते हैं, जिससे आप अगर आपको कम्युनिकेशन की प्रॉब्लम है तो वो भी सुधर रहा है, आंसर राइटिंग की प्रॉब्लम है तो वो भी सुधर रहा है, एमसीक्यूज़ को सॉल्व करना नहीं समझ में आता तो वो भी सुधर रहा है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें इसमें दी गई हैं, ठीक है। इसके अलावा मैं आपको दिखा दूं ये 18 किताबों का सेट। देखिए यहाँ पर आपने शुरुआत में ही अगर इसमें देख ध्यान दिया हो तो यहाँ लिखा है 18 किताबों का सेट। ये जो 18 किताबों का सेट है ये इसी कीमत में इन्वॉल्व है, तो ये भी आपको अलग से परचेज नहीं करना है, ये भी ध्यान दीजिएगा, ठीक है। ये 18 किताबों का सेट है जो ये StudyIQ की 18 किताबें हैं जो आपको आपके एड्रेस पे भेजी जाएंगी, ठीक है, हार्ड कॉपी भेजी जाएगी। इसके अलावा ये वो फैकल्टीज़ हैं जो आपको पढ़ाएंगे।
ठीक है, जो आपको पढ़ाएंगे, कौन कौन से सब्जेक्ट्स पढ़ाएंगे, इनकी सबके जो वीडियोस हैं वो यूट्यूब पर मौजूद हैं। आप चाहें तो यूट्यूब पर जा करके सबके वीडियोस देख सकते हैं कि कौन कैसा पढ़ाता है, क्या पढ़ाता है। ठीक है, तो सारी इन्फॉर्मेशन इसमें आपको मिल जाएगी। इसके अलावा एक और फैसिलिटी, करंट अफेयर्स को लेकर के स्टूडेंट्स हमेशा परेशान रहते हैं कि करंट अफेयर्स को कैसे तैयार करेंगे। तो करंट अफेयर्स है जो वो डेली तैयार करने वाली चीज़ है। अगर आपने उसको डेली तैयार किया है तभी वो कवर हो पाता है। तो उस लिहाज से करंट अफेयर्स प्रोग्राम भी इसका पार्ट है और डेली एक वीडियो आपको दिया जाता है। करंट अफेयर्स का एक वीडियो जो दिन भर की जो जो महत्वपूर्ण घटनाएं हैं वो सब उसमें कवरेज होता है और आपको नोट्स भी उसमें दिए जाते हैं और वीडियोस भी दिया जाता है। इसके अलावा एक pdf भी दिया जाता है जिसमें सारा जो कवरेज है करंट अफेयर्स का वो साथ में उसमें लिखा होता है। ठीक है, तो ये सारी चीज़ें हैं। इसके अलावा ये देख पा रहे होंगे आप कि हैंड रिटन नोट्स, ठीक है, तो हैंड रिटन नोट्स ऐसे स्टूडेंट्स जिनको नोट्स लिखने में प्रॉब्लम आ रही है या वर्किंग स्टूडेंट्स हैं जिनके पास टाइम की प्रॉब्लम है या अभी कॉलेज गोइंग स्टूडेंट्स हैं, तो जिसके साथ भी ऐसी प्रॉब्लम है तो उसको क्या है, हम हैंड रिटन नोट्स भी देते हैं। वैसे तो ये सबको ही मिलता है, तो आपको डाउनलोड सॉफ्ट कॉपी में मिलेगा तो आप डाउनलोड कर सकता है, हर एक व्यक्ति डाउनलोड कर सकता है। तो ये हैंड रिटन नोट्स हैं जिनको आप देख पा रहे हैं और इस तरीके से हैंड रिटन नोट्स विधिवत फॉर्म में आपको दिए जाते हैं प्रॉपर बना करके, ताकि आपको अलग से टाइम ना लगाना पड़े और आपको जो बने बनाए नोट्स हैं वो भी मिल जाए। रिवीजन के लिहाज से ये बहुत ही बेस्ट होता है। ठीक है, तो ये सारे कुछ फीचर्स हैं जो मैं आपको, इसके अलावा भी इसमें बहुत सारे फीचर्स हैं, लेकिन जितने फीचर्स मैंने आपको दिखाए ये अपने आप में यूनिक हैं और बहुत इंपॉर्टेंट है। तो फटाफट आप इसमें एडमिशन ले लें और अगर किसी भी तरह की कोई भी प्रॉब्लम आपको हो तो मुझे आप टेलीग्राम पर रीच आउट कर सकते हैं। ओम द्विवेदी 007 पर आप मुझे मैसेज करके पर्सनली भी आप मैसेज कर सकते हैं। जल्दी मिलेंगे किसी और लेक्चर में, तब तक के लिए धन्यवाद।
हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS हिंदी।